डीवाईएसपी संत ने महिलाओं के बढ़ते अपराध को लेकर ली बैठक, नारी शक्ति को किया जागरूक। डीवाईएसपी संत ने कोरोना जागरूकता के तहत रैली निकालकर मास्क पहनने की अपील की। गुड्डा इंदला थाना क्षेत्र के खुद पुलिस चौकी परिसर में पाली डीवाईएसपी श्रवणदास संत के नेतृत्व में राजस्थान पुलिस द्वारा चलाए जा रहे ऑपरेशन आवाज अभियान के तहत बैठक आयोजित की गई, जिसमें डीवाईएसपी श्रवणदास संत ने कहा कि महिला अत्याचार एवं बलात्कार की घटनाओं को रोकने के साथ महिलाओं के सुरक्षा संबंधी कानूनी रूप से जागरूकता एवं युवाओं को नारी सम्मान के महत्व के बारे में जानकारी दी। वहीं बढ़ते अपराध की रोकथाम के लिए पुलिस एवं आमजन को मिलकर एक दूसरे के साथ सहयोग देने को कहा। साथ ही कोरोना जागरूकता को लेकर ग्रामीण जनता को मास्क पहनने व सोशल दूरी बनाए रखने के बारे में जानकारी दी। वहीं कोरोना महामारी के बढ़ते प्रकोप को लेकर सोशल दूरी के साथ रैली निकालकर आमजन को मास्क पहनाकर जागरूक किया। जनवरी जागृति सेवा संस्थान के सचिव सुमन शर्मा ने रैली के दौरान 500 मास्क बांटे। ये भी रहे मौजूद। इस मौके पर थानाधिकारी बिहारी लाल शर्मा, चौकी प्रभारी लक्ष्मण सिंह राजपुरोहित, सचिव सुमन शर्मा, कांग्रेस नेता रमजान खोड़, प्रेम सुख सुथार, जसाराम मेघवाल, व्याख्याता मांगीलाल मीणा, ओपाराम मेघवाल, कांस्टेबल बलराम जाट, गफ्फार खान, शंभूराम पुनिया, देवाराम मेघवाल आदि मौजूद रहे।